गुहाने में कमल का फूल के लेगा अर्याना में तीसरी बार भारती जंता पार्टिक सरकार्ट तो पांस तारीक ने पेरा पार्टा का बदलया अगर ना बदलया कोई लोगों ने खूब समझ गे हैं कोई माहोल तस से मस नी होने वाओ गाओं जा रहे हैं लोगों में पूरा जोश है और जोश हो भी को ना कल का जो संकल पत्रा है इतने गजब का जो है मोदी जी के ने थरतों में और ये नड़ा सामने जो डेकलेर किया है कि हर एक महिला को हरियाना में इकिस सो रुपया पर मंत हर महिला को दिया जाएगा उनके खातों में आ जाएगा उसके बाद अगनी वीर अगनी वीर रेटायरमेंट के बाद हरियाना सरकार ने गारंटी ली है कि हर एक अगनी वीर की नौकरी की जुम्मारी हरियाना सरकार की होगी तो ये छोटी बाद एक और चीज की है जो हमारी आयुश्मान योजना थी उसमें एक एडिशन किया है कि चिराई योजना के तहत में एक परिवार को दस लाक रुपे तक का मतलब इलाज कराने का खर्चा दिया जाएगा और एक और एडिग गया है कि सतर साल से उपर के बुजर्गों को पांच लाक रुपे वो अलग से होंगे मालों एक परिवार को दस लाक तो वो मिल गए और दो बुजर्ग हैं तो दस दस पांच पांच लाक रुपे दस लाक रुपे बीस लाक रुपे की मदद होगी एक परिवार को बहुत बड़े बड़े काम पांच लाख पक्के मकान बना करके सरकार पांच साल में देगी गरीबों को बहुत काम हुए हैं आगे हो रहे हैं तो मैं यही जोश है लोगों में कि जिस तरह से भारतिय जनता पार्टी करी है कि 24 फसले किसानों की 24 फसले MSP पर खरीदी जाएगी तो सारा जोश है चारों तरफ जोश थिस ब्रादरी में हर एक तबके में जोश है गरीब एक मिन गरीब आदमी किसी भी जाती से है चिव एसी है बीसी है किसी भी जाती से जर्नल जाती से और किसान छोटा किसान मंजला के उसने मन बना लिया है कि भारतिय जनता पार्टी कमल का फूल खिलाना है गुहाने में कमल का फूल खिलेगा अर्याना में तीसरी बार भारतिय जनता पार्टी सरकार तो कोई असर लेगा कांगर सोड़े नूगे हैं वो पंदर उड़ार दी पंदर उड़ानी आओगा अलके वे फिर मावल बदल जाओगा बदलना निजी तो जो हैं वो हैं वो आप देख लिए उप लगाओ तो पांस तारीक ने बेरा पाटा का बदल आगा ना बदल आओगा